गुंजन चौधरी आज आपको बताऊंगी इंदिरा एकादशी की पूजा का शुभ मुहूर्त, परायण महत्व एवं व्रत कथा, जिसके सुनने से मिलता है पितरों को मोक्ष। आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को इंदिरा एकादशी कहा जाता है। पितृपक्ष में पड़ रही इस एकादशी की कथा को सुनने का शास्त्रों में विशेष महत्व है। जानिए इंद्र इंदिरा एकादशी की खास बातें तथा इंदिरा एकादशी का महत्व। इंदिरा एकादशी का व्रत रखने एवं कथा सुनने से पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। एक पौराणिक कथा के अनुसार सतयुग में महिष्मती राज्य के राजा इंद्रसेन ने अपने पिता को इंदिरा एकादशी का उपवास रखकर स्वर्गलोक में स्थान दिलाया था। पितृपक्ष 20 सितंबर 2021 से आरंभ हो रहे हैं। पंचांग के अनुसार पितृपक्ष यानी श्राद्ध का समापन 6 अक्टूबर 2021 को हो रहा है। 2 अक्टूबर को इंदिरा एकादशी का व्रत है। पितृपक्ष में इस एकादशी का व्रत रखने से पितृ प्रसन्न होते हैं और जीवन में आने वाली परेशानियां दूर होती हैं। यह व्रत पापों से भी मुक्ति दिलाता है। इंदिरा पितृपक्ष में पड़ने वाली एकादशी इंदिरा एकादशी के नाम से जानी जाती है। इस दिन उपवास रखना काफ़ी फलदायी है। इस एकादशी को भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना के साथ ही Indira Ekadashi की कथा सुनने का विशेष महत्व होता है। इस दिन उपवास करने से जो पुण्य प्राप्त होता है उससे मोक्ष की प्राप्ति होती है। अगर उपवास से प्राप्त पुण्य को पितरों को दान कर दिया जाए तो उन्हें भी मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस पुण्य के लिए इंदिरा एकादशी का उपवास करना और इसकी कथा को सुनना महत्वपूर्ण है। इस साल इंदिरा एकादशी 2 अक्टूबर 2021 को पड़ रही है। मान्यताओं के अनुसार ये आश्विन महीना काफ़ी खास होता है। महाभारत में भी इंदिरा एकादशी का जिक्र किया गया है। कहा जाता है कि इस उपवास के बारे में स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने धर्म धर्मराज युधिष्ठिर को बताया था। आइए जानते हैं हम इस व्रत की कथा। मित्रों, आइए जानते हैं इंदिरा एकादशी की व्रत कथा जो इस प्रकार है। पौराणिक कथा के अनुसार सतयुग में महिष्मती नाम का एक नगर था, जिसमें प्रतापी राजा इंद्रसेन रहता था। राजा इंद्रसेन अपनी संतान की तरह प्रजा का पालन पोषण करता था। राजा इंद्रसेन के राज में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं थी। बताते हैं कि राजा इंद्रसेन भगवान श्री हरि विष्णु के बहुत बड़े उपासक थे। एक समय नारद मुनि का आगमन राजा इंद्रसेन की सभा में हुआ। वे राजा इंद्रसेन के पिता संदेश लेकर आए थे। संदेश में पिता द्वारा कहा गया था कि पिछली जन्म में किसी भूल के कारण वह यमकोल में ही हैं। यमलोक से मुक्ति के लिए उनके पुत्र को इंदिरा एकादशी का व्रत रखना होगा ताकि मोक्ष प्राप्त हो सके। नारद मुनि के सुझाव के बाद अश्विन महीने की कृष्ण पक्ष की एकादशी को राजा इंद्रसेन ने व्रत रखा। व्रत के प्राप्त पुण्य को अपने पिता को दान कर दिया, जिसके चलते राजा इंद्रसेन के पिता नरक से मुक्त होकर भगवान श्री हरि विष्णु के लोक बैकुंठ में चले गए।